और चलिए इसी बीच अब अगली खबर आपको बताते हैं। योगी का हिंदू बटेगा तो बयान जो है कटेगा, ये सही बताया giriraj singh ने। बड़ी जानकारी आपको दे दें, योगी का हिंदू बटेगा तो कटेगा बयान सही, giriraj singh का कहना है। हिंदुओं को एकजुट करना पड़ेगा। giriraj singh का कहना है कि हिंदुओं को एकजुट करने के लिए जो बयान दिया गया है वो सही है, उसमें किसी भी तरीके की आ, कोई उसमें गुरेज नहीं होना चाहिए, कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। अगर योगी का हिंदू बटेगा तो आ, कटेगा बयान ये सही बताया है giriraj singh ने। क्या कुछ कहा आपको सुनवाते हैं।
सही कहा कि हिंदू बटेगा तो कटेगा। समय आ गया है कि देश के सनातनियों को, हिंदुओं को एकजुट होकर के ऐसे ताकत से, हमारे पूर्वजों से भूल हो गई कि बंटवारे के समय अगर हंड्रेड परसेंट मुस्लिमों को पाकिस्तान भेज देना चाहिए था, जिसका दुष्परिणाम आज हम भुगत रहे हैं। जो आप आज शरिया कानून लागू करने की बात करते हैं, ये नहीं चलने वाला।
तो आपको बता दें, तुष्टिकरण पर गिरिराज का हंटर, वो कह रहे हैं हिंदू बटेगा तो कटेगा, पूर्वजों से गलती हुई, इन सौ प्रतिशत मुसलमानों को पाकिस्तान भेज देना चाहिए था, उनको भारत में रखा, ये गलती हुई, और अगर अब हिंदू बटा तो निश्चित तौर पर वो कटेगा। एकजुट होना बहुत जरूरी है, हिंदुओं को एकजुट होना पड़ेगा, तभी ये देश बच पाएगा।
कि हिंदू बटेगा तो कटेगा। समय आ गया है कि देश के सनातनियों को, हिंदुओं को एकजुट होकर के ऐसे ताकत से, हमारे पूर्वजों से भूल हो गई कि बंटवारे के समय अगर हंड्रेड परसेंट मुस्लिमों को पाकिस्तान भेज देना चाहिए था, जिसका दुष्परिणाम आज हम भुगत रहे हैं। जो आप आज शरिया कानून लागू करने की बात करते हैं, ये नहीं चलने वाला।
और अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश के ग्रेटर नोएडा की, जहां पर दो गुटों के बीच में खूनी संघर्ष का मामला सामने आया है। आखिर क्या है पूरा मामला, इस एक मिनट की रिपोर्ट में देखिए।
ग्रेटर नोएडा में संपत्ति और मकान के बंटवारे को लेकर एक परिवार में विवाद हो गया। ये विवाद इतना बढ़ गया कि आपस में जमकर लाठी डंडे चलने लगे, एक दूसरे पर फावड़ों से भी वार किया गया। इस खूनी संघर्ष में तीन लोग घायल हो गए, जिनको अस्पताल में भर्ती कराया गया। साथ ही पीड़ित परिवार की तहरीर पर पुलिस ने चार लोगों को गिरफ्तार भी कर लिया। दरअसल ग्रेटर नोएडा के जेवर में नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का निर्माण कार्य हो रहा है। इसके चलते आसपास के गांवों में जमीन अधिग्रहण कर गांव विस्थापित किए गए हैं। इसके बदले लोगों को मुआवजा दिया गया है। इन्हीं में रनहेरा गांव के रहने वाले अनिल का अपने भतीजे अवधेश और कुशल से मकान के बदले मिलने वाले मुआवजे को लेकर विवाद हो गया।
इस खूनी संघर्ष का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें साफ देखा जा सकता है कि किस तरह एक दूसरे पर वार पलटवार किया गया। Report Republic Bharat. और चलिए अब अगली खबर आपको बेंगलुरु से बताते हैं, जहां पैदल चल रहे शख्स के साथ दर्दनाक हादसा हुआ है। दरअसल इस शख्स को वहां पर चल रहे टैंकर ने कुचल दिया, बुरी तरह से कुचल दिया। पूरी खबर इस एक मिनट की रिपोर्ट में।
कहीं ना कहीं से सड़क दुर्घटना की खबरें सामने आती रहती हैं। हाल ही में बेंगलुरु से तस्वीरें सामने आई जहां दर्दनाक हादसा हुआ। वीडियो में देखा जा सकता है सड़क पर सामान्य तरीके से आवाजाही हो रही है, अधिक भीड़ भाड़ वाला इलाका भी नहीं है। लोग अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए सफर तय कर रहे हैं। इसी बीच दिखाई देता है कि एक युवक सड़क किनारे पैदल जा रहा है। पीछे से एक स्कूटी सवार आता है। स्कूटी की बगल से टैंकर गुजर रहा है। स्कूटी सवार को इतनी जल्दी थी कि बिना समय गवाए इसने टैंकर को ओवरटेक करने की कोशिश की, लेकिन जल्दबाजी के चक्कर में स्कूटी सवार लापरवाही कर बैठा, क्योंकि टैंकर की स्पीड उससे थोड़ा ज्यादा थी। जैसे कि स्कूटी सवार ने स्पीड से आगे निकलने की कोशिश की तो शायद उसका बैलेंस बिगड़ा और वो पैदल शख्स को बचाने के चक्कर में नीचे गिर गया। टैंकर उसके ऊपर से उतरा और उसके लिए जानलेवा स्थिति पैदा हो गई। Bureau report, Republic Bharat.
Assam की गुवाहाटी में बारिश से हाल बेहाल, सड़कें बनी तालाब, पानी के बीच रास्ता पार करते दिखे लोग।
असम में बारिश की मार, लोगों के घरों में और दुकानों में भरा पानी, आम जनजीवन हुआ अस्त व्यस्त।
तेलंगाना में भारी बारिश के बाद बाढ़ जैसे हालात, उफान पर डैम, प्रशासन की बड़ी चिंता।
गुजरात के वडोदरा में बारिश की मुश्किलों के बीच स्थानीय लोगों ने किया गरबा, सभी ने डांस का उठाया लुत्फ। लगातार बारिश की वजह से बुरा हाल।
गुजरात के सूरत में टला बाढ़ का खतरा, हालांकि मौसम विभाग की तरफ से अभी भी अलर्ट, लोगों से घरों में रहने की अपील की गई।
गुजरात के गृह मंत्री हर्ष संघवी ने वडोदरा का किया दौरा, बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में सफाई के लिए अधिकारियों को दिए उचित निर्देश।
बारिश के बाद काशी की ड्रोन तस्वीरें आई सामने, काशी के घाट और नदियों का जलस्तर कम हुआ।
स्पेन के जारागोजा में भी बरसे बादल तो पानी के तेज बहाव के बीच फंसी कई गाड़ियां, भयानक तस्वीरें सामने आई।
जापान के हिरात्सुका में भी बाढ़ आई, पानी में डूबी नजर आई गाड़ियां, स्थानीय लोगों की मुश्किलें बढ़ी।
जापान के हिरात्सुका में भी बारिश से बुरा हाल, सड़कों पर जलभराव की वजह से धीमी पड़ी गाड़ियों की रफ्तार।
सऊदी अरब के अल मदीना में भी तेज बारिश, पानी के बहाव में बही गाड़ियां, सड़कों पर कई फीट तक पानी भरा।
मैक्सिको में भी जमकर हो रही है बारिश। ओब्रेगान में बारिश के साथ साथ ओलावृष्टि भी हुई है, तापमान में गिरावट।
बहराइच में बीस दिन पहले का वीडियो आया सामने, रिहायशी इलाके में घूमता दिखा भेड़िया। अब तक कई लोगों को शिकार बना चुके हैं भेड़िए।
बहराइच में आदमखोर को पकड़ने के लिए प्रशासन अलर्ट, इलाके की ड्रोन से की जा रही है निगरानी, चप्पे चप्पे पर पूरी नजर।
बहराइच में आदमखोर भेड़िए का आतंक जारी, वन विभाग की टीम ने भेड़िए को पकड़ने के लिए पिंजरे में बकरी और जाल बिछाया।
उत्तर प्रदेश के बहराइच में जारी है भेड़िए का आतंक, कई गांव में देखा गया भेड़िया, गांव वालों में दहशत का माहौल।
यू पी के बहराइच में घर में सो रही दो साल की बच्ची पर जंगली जानवर ने हमला किया। बच्ची को बचाने के लिए जानवर से भिड़ा शख्स घायल हुआ।
भेड़िए का शिकार हुए लोगों का अस्पताल में इलाज जारी है। बच्चे और बुजुर्ग पर भेड़िए ने किया था हमला, लोगों ने बताया आदमखोर के हमले की आप बीती।
हम बैठे रहे पलका पर, बाथरूम करके आए हम, और वो दरवाज़ा तनी खुला रहा, वो ऐसे झपटा और हमारे नट्टी पर गिर गया। जब वो हमको बोलने नहीं दिया तब उसके जबड़ा जब हमारे हाथ में आया, पकड़ के जब दाबे हम, तब उसने छोड़ा है।
आदमखोर के बारे में बहराइच के वन विभाग सी ओ अभिषेक सिंह ने दी जानकारी और कहा, दो भेड़िए को किया गया ट्रेस, आज या कल में आदमखोरों को पकड़ लिया जाएगा।
दोनों ट्रेस हुए थे, तो मे भी पॉसिबिलिटी है कि आज या कल में हमारे डी एफ ओ सर बहुत जी जान से पूरी टीम लगी हुई है, C C F madam, C F sir का कंटिन्यू रात में भी गश्त कर रहे थे, तो सारे लोग लगे हुए हैं। आज या कल में पकड़ा जाएगा।
बहराइच में भेड़िए के हमले में जान गंवाने वाले मासूमों के परिजनों से मिले कमिश्नर, तो जल्द भेड़िए को पकड़ने का आश्वासन दिया।
चंपई सोरेन को लेकर बोले केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान, कहा चंपई जी को टाइगर की उपाधि मैंने नहीं बल्कि झारखंड की जनता ने दी है।
टाइगर की उपाधि मैंने नहीं दी, झारखंड के टाइगर की उपाधि उन्हें झारखंड की जनता ने दी।
झारखंड में जल्द कई जे एम एम और कांग्रेस विधायक थामेंगे बी जे पी का दामन। republic bharat से बातचीत में लोबिन हेब्रम का दावा, बोले झारखंड में खिसकने वाली है जे एम एम की सियासी जमीन।
शिवराज सिंह चौहान ने कोलकाता कांड को लेकर ममता सरकार पर भी निशाना साधा और कहा, ममता के मन में ममता पैदा नहीं हुई, मामले को दबाने की कोशिश हो रही है।
दुख होता है, ममता बनर्जी महिला है, एक बेटी के साथ जो कुछ हुआ डॉक्टर बेटी के साथ, पूरा देश हिल गया, लेकिन ममता के मन में ममता पैदा नहीं।
के सी त्यागी का जे डी यू प्रवक्ता पद से इस्तीफा, तो वहीं राजीव रंजन प्रसाद बनाए गए राष्ट्रीय प्रवक्ता। के सी त्यागी ने निजी कारणों की वजह से दिया इस्तीफा।